नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रितेश परमार, स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल gardening GURU पे। तो दोस्तों, लेमन एक ऐसा पौधा है जिसे आसानी से आप अपने टेरेस गार्डन पे पॉट्स के अंदर उगा सकते हैं। इसमें अगर आप बीज से उगाते हैं तो जनरली फ्रूटिंग जो है वो चार से पाँच साल के अंदर आती है, लेकिन आज हम सीखेंगे कि कैसे आप Grafting के थ्रू इसमें दो से तीन साल के अंदर आप फ्रूटिंग लेना शुरू कर सकते हैं, वो भी पॉट्स के अंदर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Wedge Grafting के बारे में, citrus में आप कैसे Wedge Grafting कर सकते हैं।
तो दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए नींबू का एक बीजू पौधा और Grafting करने के लिए एक grafting knife, ये जो शार्प होना चाहिए, एक सिकेटियर हल्की फुल्की काट छाँट के लिए, और Grafting को लपेटने के लिए टेप, ये ऑर्डिनरी टेप है, और सबसे इम्पोर्टेंट ये है सियोन। सायन हमने कैसे कलेक्ट किए वो देख लेते हैं पहले। सायन कलेक्शन के लिए हमें चाहिए एक पुराना पौधा जो ऑलरेडी फ्रूटिंग में आ चुका हो, जैसे कि ये आप देख रहे हैं, और इसमें से हम वो ब्रांच सिलेक्ट करेंगे जिसमें इंटरनोड्स बहुत ज़्यादा दूर दूर नहीं होने चाहिए, और साथ में जो है इसकी थिकनेस जो है वो उतनी ही होनी चाहिए जितना कि हमने बीजू पौधा लिया है। इसमें हम किसी भी समय ले सकते हैं सायन, क्योंकि ये एवरग्रीन प्लांट है। पत्तियों को हम थोड़ा हटा देंगे और कांटे जो है उनको भी हटा के जो हमारा सायन है उसको हम तैयार कर लेंगे। ये लगभग ये तैयार हो चुका है हमारा सायन अब Grafting. सबसे पहले जो बीजू पौधा है उसको हम जो हमारा पॉट है उसमें छः इंच ऊपर छोड़ के बाकी का पूरा हटा देंगे। उसमें जो ब्रांचेस अगर साइड से निकली हुई है तो उनको भी हम हटा देंगे। कट जो है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए। अब हम लेंगे हमारी सायन, और सायन को जो है यहाँ से इसमें तिरछा इस प्रकार से कट लगा लेंगे। दूसरी तरफ से भी सेम इसी प्रकार से हमें इसको छील के खूंटी बना लेना है। इसके लिए नाइफ़ जो है वो आपका एकदम शार्प होना चाहिए ताकि कट ठीक से लगे। ये देखिए तैयार हो गया है हमारा सायन। इसके बाद चाकू की सहायता से जो हमारा रूट स्टॉक है उसमें हम एक चीरा लगाएंगे, और इसकी साइज़ जो है वो उतनी होनी चाहिए जितना कि हमने सायन के अंदर कट लगाया है। ये देखिए इस प्रकार से, और सायन को जो हमारा कट है उसके अंदर फिक्स कर देंगे। इसके बाद हम लेंगे टेप, और टेप से जो हमारी यूनियन है, मतलब जहां हम पौधा जोड़ते हैं, उसको हम लपेटना शुरू करेंगे। इसको लपेटते समय हमें ध्यान रखना है कि जो कट है वो एकदम परफेक्ट जुड़ा रहे और स्लिप ना करे। यहाँ से थोड़ा फास्ट करना पड़ेगा वीडियो।
अच्छी तरह से लपेटने के बाद अंतिम छोर को खींचते हुए हम इसमें गांठ लगा देंगे। ये देखिए हमारी Grafting जो है वो लगभग कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम इसके ऊपर एक पॉलीथीन की कैप पहना देंगे ताकि पानी जो है वो इसमें नमी बनी रहे। ऊपर से एक रबर की सहायता से इसको बंद कर देंगे। दोस्तों टैग लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको याद रहे कि आपने कब जो है किसी भी प्लांट को ग्राफ्ट किया हो। जब आप बहुत सारे प्लांट के साथ काम करते हैं तो ये चीज़ ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। ये हो चुका है। अब हम इसको ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ बहुत ज़्यादा सीधे धूप सूरज की रोशनी नहीं गिरती हो। इसके बाद इसमें देंगे हम पानी और अच्छे तरीके से कैप लगाने का ये भी कारण है कि पानी सीधे जो है वो हमारी ग्राफ्ट को नहीं लगे, जिससे कि ग्राफ्ट ख़राब हो सकती है। दोस्तों दो सप्ताह के बाद आप देख सकते हैं इसमें हल्की सी ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। अब हम कैप को हटाएंगे। ये आप देख सकते हैं दो वीक के अंदर इसमें एक हल्की सी स्प्राउट निकल आई है। दोस्तों चार सप्ताह हो चुके हैं और प्लांट जो हमारा है वो उसमें दो स्प्राउट्स हमें दिखाई दे रही है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ इसमें हो चुकी है। पैंतालीस दिन दोस्तों इसको हो चुके हैं और देखिए प्लांट हमारा जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। पाँच तारीख को हमने Grafting की थी और देखिए प्लांट एकदम हेल्दी है और ग्राफ्ट जो है वो सक्सेस हो चुकी है।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।